डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 22 जून 2022 वेडनेसडे यानी कि बुधवार के दैनिक राशिफल के बारे में। ये एक बहुत ही सामान्य सा ज्योतिषीय विश्लेषण होता है। आपके गाइडेंस के लिए राशिफल दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए राशिफल एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। दैनिक राशिफल में हर राशि के साथ एक दिन का उपाय भी बताया जाता है। दैनिक राशिफल आप अपनी चंद्र राशि से देख सकते हैं। राशिफल की तरफ हम अवश्य अग्रसर होंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर भी एक संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। इस जून 2022 का पंचांग इस तरह से है। तिथि रहेगी नवमी, नक्षत्र रहेगा रेवती, योग रहेगा सौभाग्य, करण रहेगा तैतिला और वार रहेगा बुधवार। कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज 5:25 AM पर उदय होकर अस्त होंगे 7:23 PM पर। चंद्रमा मीन में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा उनका रेवती और सूर्य देवता मिथुन में रहेंगे और उनका नक्षत्र रहेगा मृगशिरा। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त 4:05 AM से 4:45 AM, Abhijit मुहूर्त वेडनेसडे को नहीं होता और अमृतकाल 3:43 AM से 5:24 AM। कुछ अशुभ मुहूर्तों की बात करते हैं। राहु काल 12:24 PM से 2:09 PM तक और गुलिक काल 10:39 AM से 12:24 PM। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार दुर्गा चालीसा का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था दिन का पंचांग। चलेंगे राशिफल पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। Mesh Rashi के जातकों से कहूँगा कि दिन ठीक ठाक सा है। कुछ चीज़ें हैं जो डिले हो रही हैं, कुछ चीज़ें हैं जो रुक रही हैं, वो आपको बहुत फ्रस्ट्रेट कर रही हैं। कोई बात नहीं, आने वाले समय में उनका हल, उनका सॉल्यूशन या जो काम आपके अटक रहे हैं वो पूरे हो जाएंगे। थोड़ा सा धैर्य रखिएगा। फोकस बहुत ज़्यादा हट जाता है और कम्युनिकेशन प्रॉब्लम भी आपकी कई लोगों से आती है। थोड़ा सा इस चीज़ को या इस चीज़ पर काम करना आज से शुरू कर दीजिएगा। लीडरशिप क्वालिटी होती है आपके अंदर और उसको हमेशा कहीं ना कहीं आपको एक्सप्रेस करना चाहिए। थोड़ा सा उदास रहेंगे आज कई चीज़ों को लेकर। कई चीज़ों का मिश्रित फल यह होगा कि आप थोड़े से उदासीनता के भाव को फील करेंगे। अपने आसपास के लोगों के जीवन में थोड़ा सा और पार्टिसिपेशन दिखाएंगे तो आपके लिए ही अच्छा रहेगा।
ज़्यादा आज नहीं बोलेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। ऐसा लग रहा है कि कई जगह पर, कई ऐसी जगहों पर अपनी वाणी का प्रयोग कर रहे हैं जहाँ पर आप चुप रहकर भी आराम से निकल सकते हैं, लेकिन आप उसी जगहों पर, उन्हीं जगहों पर बोलते हैं और अपने लिए ट्रबल्स को खुद इनवाइट करते हैं। तो थोड़ा सा कम बोलेंगे आज तो अच्छा रहेगा। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा दिन है, अपनी बुद्धिमत्ता का प्रयोग कर कर कुछ अच्छा कर सकते हैं। क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं, दिन अच्छा रहेगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यहाँ पे भी आज का दिन अच्छा ही दिख रहा है। यदि आप मार्केटिंग संबंधित काम करते हैं तो दिन अच्छा रहेगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, यहाँ पे थोड़ी बहुत नेगेटिविटी आज दिख रही है। परिस्थितियों में बदलाव आएगा, व्यक्तित्व में बदलाव आएगा, जो हैंडल करना थोड़ा आपके लिए मुश्किल रहेगा। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, थोड़ा सा एक्सेप्टिंग नेचर आपको अपना रखना पड़ेगा। हर चीज़ पर अगर आप फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे, हर चीज़ को पॉइंट आउट करेंगे तो दिन अच्छा नहीं जाएगा। थोड़ा सा धैर्य दिखाइएगा, एक्सेप्टिंग नेचर अपना रखिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, ठीक ठाक दिन है आपका, अपने इमोशंस पर अच्छा कंट्रोल रहेगा और हर काम को बहुत धैर्य के साथ कर पाएंगे। अच्छा दिन है। सेहत के हिसाब से गले से संबंधित रोग तंग करेंगे। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका दसवां स्थान अत्यंत बली है। कार्यक्षेत्र में ईगो क्लैशेस आज हो सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको गणेश चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका तीन, कलर है आपका ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। है Taurus यानी कि वृषभ की तरफ। आज का दिन आपके लिए अच्छा है। आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि ज़्यादा किसी से आज अटैचमेंट मत रखिएगा, ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस मत रखिएगा, वरना प्रॉब्लम हो सकती है। आप कुछ बड़ा निर्णय लेने जा रहे हैं तो उसके लिए आप रेडी हैं, लेकिन फिर भी मैं यही कहूँगा एक बार हर चीज़ को रिव्यू कर लीजिएगा। हो सकता है कहीं पे कुछ कमी हो, अगर रिव्यू करेंगे उस निर्णय को, उस डिसीजन को या अपने प्रोसेस को, तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आज अपने ऊपर भरोसा दिखाना पड़ेगा। पुरानी बातों में जा जाकर आप अपना प्रेजेंट ख़राब कर लेते हैं और ये अक्सर हो रहा है और पिछले कुछ दिनों से तो ज़्यादा हो रहा है। मैं आपसे यही कहूँगा कि पुरानी बातों में कुछ नहीं रखा, जो पास्ट है वो पास्ट है, उसको भूतकाल इसलिए कहते हैं क्योंकि वो हो चुका है। बार बार आप उन्हीं चीज़ों में जाते हैं और अपने लिए ही कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। आज का दिन है प्रेजेंट में जीने का और आगे बढ़ने का। कुछ भी जल्दबाजी में मत कीजिएगा, चीज़ों को धैर्य के साथ आगे बढ़ने देंगे तो आपके लिए पूरा दिन अच्छा जाएगा। रात के समय में या शाम के समय में थोड़ा सा आपको आ, किसी से वाद विवाद तो नहीं कहूँगा, लेकिन जैसा मैंने शुरू में कहा था डिटैचमेंट की फीलिंग आएगी, किसी से ज़्यादा बातचीत करने का आपका दिल नहीं करेगा। जहाँ तक करियर की बात है, दिन आज का अच्छा है। आपसे मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि ज़्यादा अपने कलीग के साथ इन्वॉल्वमेंट मत कीजिएगा, मतलब कि अपने घर की बातें, अपनी पर्सनल बातें उनको आज मत बताइएगा, वो आपके एकदम विरुद्ध जा सकता है। और साथ ही में किसी पे ज़्यादा विश्वास नहीं करना। बिजनेस में आज का दिन ठीक ठाक सा है, थोड़ा नकारात्मक हो सकता है यदि आप थोड़े सचेत ना रहे तो हो सकता है आपके प्रतिद्वंदी आपसे जो थोड़ा जलन का भाव रखते हैं वो आपके विरुद्ध कुछ करना चाहें। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, थोड़ी अपनी वाणी पर कंट्रोल कीजिएगा। वाणी पर कंट्रोल यदि नहीं रहा तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। वैवाहिक जीवन के हिसाब से आज का दिन अच्छा है, एक दूसरे को समझने की कोशिश की जाएगी दोनों साइड से, अच्छा दिन है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा रोमांस की तरफ ध्यान ज़्यादा जाता हुआ दिख रहा है, इन चीज़ों से थोड़ा सा बचें। सेहत के हिसाब से आपको कोई इन्फेक्शन तंग कर सकता है। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो कहीं ना कहीं भाग्य का साथ आज अवश्य मिलेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम गणेशाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका 9, कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत है 70%। चलते हैं Gemini यानी कि मिथुन की तरफ। दिन अच्छा है क्योंकि आज कोई बहुत अच्छी न्यूज़ आपकी तरफ आ सकती है, कुछ सकारात्मक आपके साथ हो सकता है। थोड़ा सा हंसी मजाक, थोड़ा सा एंटरटेनमेंट अपने जीवन में आज इंक्लूड कीजिएगा तो अच्छा रहेगा। अपनी क्रिएटिव साइड को टच कीजिए। कभी-कभी अपनी क्रिएटिविटी से दूर हो जाते हैं और वहीं पे थोड़े परेशान रहते हैं। आकर्षण आज आपके अंदर रहेगा जो आपके कई काम बना देगा। एक अलग सा आकर्षण, एक अलग, अलग सी सकारात्मकता आपके अंदर रहेगी। कभी-कभी किसी जगह पर चुप रहना भी बहुत अच्छा रहता है और आज आपको इस चीज़ का एहसास हो जाएगा। तो मैं यही कहूँगा कि जहाँ पे ज़रूरत नहीं है वहाँ पर नहीं बोलेंगे तो आज आपका दिन बहुत अच्छा जाएगा। थोड़ा ईगो कम रखिएगा, आज अहंकार थोड़ा आपके अंदर ज़्यादा हो सकता है। जहाँ तक करियर की बात है, अत्यंत शुभ दिन है और मैनेजमेंट संबंधित काम करते हैं, लाभ होगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, आज आपकी ऊर्जा बहुत अच्छी रहेगी जैसा मैंने शुरू में ही बताया, और उसका यदि आपने सदुपयोग किया तो बिजनेस में कुछ अच्छा अपने लिए कर सकते हैं। लव लाइफ आज की बहुत अच्छी नहीं दिख रही क्योंकि ओवर थिंकिंग के कारण अपने लव लाइफ में, अपने रिलेशन में खुद ही कुछ प्रॉब्लम्स इनवाइट करेंगे। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यहाँ पर सब कुछ अच्छा दिख रहा है, पैशनेट समय रहेगा आप दोनों के बीच में। स्टूडेंट्स के लिए ठीक ठाक सा दिन है। ऐसा लग रहा है कि कुछ चेंज आपको भी पता है कि आपको लाना है, लेकिन वो चेंज आप ला नहीं पा रहे और वही आपकी एक कमी है। जहाँ तक सेहत की बात है, लोअर बैक पे दर्द रहेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका आठवां स्थान अत्यंत बली है। आज धन से संबंधित अचानक से कहीं से कोई अच्छी खबर आ सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम विनायकाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप कर कर गणेश जी को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका 3, कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत है 75%। cancer यानी कि कर्क की तरफ मिला जुला सा दिन है। भाग्य का साथ तो आज अवश्य मिलेगा, लेकिन थोड़े लेजी रहेंगे और उस लेजीनेस के कारण कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी भी आपके हाथ से निकल सकती है। किसी चीज़ में प्रयास कर रहे थे, किसी चीज़ में एफर्ट्स डाल रहे थे, उसके अच्छे रिजल्ट आज अवश्य मिलेंगे। कॉन्फिडेंस थोड़ा रखना पड़ेगा। गवर्नमेंट से कुछ काम अटक रहे थे वो भी पूरे हो सकते हैं।
ज़्यादा लॉजिकल मत रहिएगा, कभी-कभी ज़्यादा लॉजिकल होने के कारण भी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि कहीं पे भी लॉजिकल मत रहिएगा, लेकिन स्पेशली पर्सनल लाइफ में लॉजिक्स का ज़्यादा प्रयोग मत कीजिएगा। दिन अच्छा है क्योंकि आपके आसपास के लोगों से जिनसे आपके संबंध थोड़े बिगड़ गए थे, उनको सुधारने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। थोड़ा सा भी प्रयास करेंगे, चीज़ें सुधर जाएंगी। भाग्य का साथ जैसे मैंने शुरू में बताया था, आज अवश्य मिलेगा। जहाँ तक करियर की बात है, जो लोग जॉब करते हैं, आज कुछ उत्साहित करने वाला आपके कार्यक्षेत्र में हो सकता है, या तो नया काम मिलेगा आपको, कुछ क्रिएटिव काम मिल सकता है, तो दिन अच्छा है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, थोड़ा अपने बिजनेस को और बाकी जो लोग आपका ही काम करते हैं, आपके जैसा ही काम करते हैं, उनसे कंपेयर करने की कोशिश कीजिएगा। हो सकता है कुछ बहुत ही इम्पॉर्टेंट तथ्य आपके सामने आ जाए। लव लाइफ आपकी आज की अच्छी नहीं दिख रही। आ, कुछ ना कुछ ऐसा हो सकता है या होगा या ऑलरेडी चल रहा है जो काफ़ी नकारात्मकता आपके लव लाइफ में आज फैलाएगा। बात करने का भी ज़्यादा मन नहीं करेगा, मिसकम्युनिकेशन काफ़ी रहेगी। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, मैं यही कहूँगा कि ज़्यादा चीज़ों को कंट्रोल मत कीजिएगा, ज़्यादा ही कंट्रोलिंग बने तो प्रॉब्लम्स बढ़ जाएंगी। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन काफ़ी बर्डन भरा रहने वाला है, काफ़ी काम भरा रहने वाला है। काम का प्रेशर, स्टडी का प्रेशर ज़्यादा रहेगा और उसको हैंडल करने में थोड़ी तकलीफ़ ज़रूर होगी। सेहत के हिसाब से आपको हाथों से संबंधित कोई प्रॉब्लम, यानी कि हाथों की जो, जो हथेलियां हैं वहाँ पे कुछ चोट लग सकती है। इसके साथ ही आपको हड्डियों से संबंधित और जोड़ों से संबंधित भी कोई रोग तंग कर सकते हैं। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका सातवां स्थान अत्यंत बली है। अपनी सोशल लाइफ थोड़ी सी और बेटर कीजिए, उसमें थोड़ी क्वालिटी भरिए। ऐसा नहीं कि सबके साथ ही घूम रहे हैं, उन लोगों के साथ रहिए जो आपके, आपके लिए कुछ ना कुछ पॉजिटिव आपकी लाइफ में ऐड करते हैं। आपके लिए उपाय यह है कि आपको गणेश जी का ध्यान करते हुए ओम गणेशाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है ब्लू, भाग्य प्रतिशत है 75%। Leo यानी कि सिंह की तरफ दिन ठीक ठाक सा है। आ, कुछ कड़े निर्णय लेने का दिन है, कुछ इम्पोर्टेंट पर मुश्किल निर्णय लेने का दिन है। अपने पॉइंट्स के साथ स्टैंड अप किया कीजिए। ऐसा लगता है अपने पॉइंट रख देते हैं लोगों के सामने, फिर अगर उसका विरोध होता है तो खुद ही वहाँ से थोड़ा सा हट जाते हैं। अपने पॉइंट्स के साथ यदि आप ही स्टैंड नहीं लेंगे तो कौन लेगा। कुछ ना कुछ अच्छी खबर भौतिक जीवन के हिसाब से आ सकती है, पैसा आ सकता है या उसके संबंध में कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है। थोड़ा सा स्लो हो जाइए। ऐसा लग रहा है कि बहुत सारी चीज़ें करना चाह रहे हैं और उस मल्टीटास्किंग के कारण अपने ही आप अपने जीवन में कुछ कठिनाइयाँ आप ला रहे हैं।
आज का दिन थोड़ा अपने आप से कनेक्ट करने का है, थोड़ा अपने आप से बातें करेंगे, अपने आप से, अपने आप के लिए एक अलग से टाइम निकालेंगे, अपने साथ हर चीज़ से दूर होकर समय व्यतीत करेंगे तो जीवन बहुत सरल लगने लगेगा, क्योंकि इस समय बहुत कॉम्प्लेक्स आपका जीवन हो गया है। जहाँ तक करियर की बात है, कुछ प्रॉब्लम्स चल रही थी, उसका आज अंत हो सकता है, अच्छा दिन है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, गवर्नमेंट से कुछ काम अटक रहे थे, गवर्नमेंट से कुछ काम करवाना था, कुछ कहीं से कोई आपको नोटिस आया हुआ था, आपको उसको सॉल्व करवाना था, कुछ भी गवर्नमेंट से संबंधित काम करवाना था, उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, आज अचानक से परिस्थितियों में बदलाव आ सकता है जो थोड़ा सा आपको परेशान करेगा। वैवाहिक जीवन आज का बहुत अच्छा है, वैवाहिक जीवन का संपूर्ण आनंद उठा पाएंगे। स्टूडेंट्स के लिए अत्यंत शुभ दिन है। आज आपका यदि कोई एग्जाम है तो उसमें बहुत अच्छा करेंगे। जहाँ तक सेहत की बात है, एंग्जाइटी थोड़ी बहुत तंग कर सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका छठा स्थान अत्यंत बली है, थोड़ा गुस्से पे काबू पाइएगा और व्यर्थ की चिंताओं से बचिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको गणेश जी का ध्यान करते हुए ओम लंबोदराय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका 8, कलर है आपका पिंक, भाग्य प्रतिशत है 70%। आप चलते हैं कन्या यानी कि Virgo की तरफ। ज़्यादा ही स्ट्रेस यदि लाइफ में हो गया है तो किसी की हेल्प भी ले सकते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है बहुत ज़्यादा काम आ जाता है, हम सब कुछ अपने आप करने के प्रयास में उस काम को गलत कर बैठते हैं किसी की हेल्प मांगने के बजाय। ऐसा ही आपके साथ दिख रहा है, थोड़ा सा किसी की हेल्प मांगेंगे तो आपका काम बहुत सरलता से हो जाएगा, जो काम अटक रहा है या जो काम आपसे मुश्किल से हो रहा है। बहुत अच्छे आइडियाज़ आज आपके मस्तिष्क में आ सकते हैं। अपनी क्रिएटिव साइड को टच कीजिएगा, काफ़ी क्रिएटिव रहेंगे भी आज वैसे आप, और काफ़ी साहसी भी रहेंगे। दिन तो अच्छा है, आज के दिन का लाभ उठाइएगा। कुछ चेंजेस यदि आ रहे हैं जीवन में तो उनको एक्सेप्ट कर कर आगे बढ़ेंगे तो आपके लिए और अच्छा रहेगा। जहाँ तक करियर की बात है, थोड़ा सा आज आपको कार्य ज़्यादा करना पड़ेगा और जल्दी जल्दी करना पड़ेगा, जल्दबाजी में नहीं, लेकिन काम का प्रेशर थोड़ा ज़्यादा रहेगा तो थोड़ा सा आपको फास्ट वर्क करना पड़ेगा, उसके लिए तैयार रहिएगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यदि किसी से कुछ प्रॉब्लम्स चल रही थी तो अगर चीज़ों को सेटल कर लेंगे तो चीज़ें आपके लिए आराम से सॉल्व हो जाएंगी। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, थोड़ा सा इमेच्योर सा आप बिहेव कर सकते हैं, वो आपके लिए थोड़ा नकारात्मक हो सकता है। वैवाहिक जीवन के हिसाब से ज़्यादा शक मत कीजिएगा, ऐसा लग रहा है पिछले कुछ दिनों से ज़्यादा ही शक कर रहे हैं, हर चीज़ पर शक कर रहे हैं और ये चीज़ थोड़ी नकारात्मक प्रभाव डाल सकती है। स्टूडेंट्स के लिए दिन आज का ठीक ठाक सा है, थोड़े इमोशनल ज़्यादा रहेंगे, उसका एक नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। सेहत के हिसाब से रक्त विकार तंग कर सकते हैं। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका पांचवा स्थान अत्यंत बली है, तो किसी भी क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं लाभ होगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको गणेश जी का ध्यान करते हुए गणेश जी की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है आपका 1, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। तुला यानी कि लिब्रा की तरफ कुछ सकारात्मक चेंजेस आज जीवन में आ सकते हैं जिनका शायद बहुत समय से आप वेट कर रहे थे। भाग्य का साथ मिलेगा। आ, कुछ भी स्किल बेस्ड आप करते हैं या आपके अंदर कोई स्किल्स हैं, उनको आज और डेवलप करने की कोशिश कीजिएगा। थोड़ा सा दिन के मध्य भाग में थोड़ा परेशान रह सकते हैं, लेकिन फिर आगे चलकर चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी। आगे के बारे में सोचेंगे, आने वाले दो हफ्तों के बारे में आज प्लानिंग करेंगे तो कुछ अच्छा आपके माइंड में आ सकता है। जो शाम का समय है वहाँ थोड़ी अनिश्चितता आपके जीवन में भर जाएगी जो आपको परेशान कर सकती है। जहाँ तक करियर की बात है, यहाँ पर थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। जो आप करना चाह रहे हैं या जो काम आप पूरा करना चाह रहे हैं शायद उसमें थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो जाए। बिजनेस के हिसाब से अत्यंत शुभ दिन है। कोई डील आप पूरी करना चाह रहे थे, कुछ कॉन्ट्रैक्ट पाना चाह रहे थे, कुछ भी आप चाह रहे थे वो आपको वो आज आपको प्राप्त हो सकता है। तो दिन अच्छा है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, दिन तो बहुत अच्छा है। आपसे बस यही कहूँगा कि थोड़ा अपनी, अब अगर आपका रिलेशनशिप पुराना हो चुका है तो थोड़ा अपनी फैमिली को भी इन्वॉल्व करने का अपने रिलेशनशिप में टाइम आ गया है। यदि आप चाहते हैं कि रिलेशनशिप शादी की तरफ बढ़े तो धीरे धीरे करके फैमिली का इन्वॉल्वमेंट भी अब ज़रूरी है। वैवाहिक जीवन के हिसाब से अपनी वाणी पर बहुत कंट्रोल कीजिएगा, एक एक शब्द सोच सोच कर बोलिएगा, वरना प्रॉब्लम हो सकती है। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि दिन बहुत अच्छा है, स्टेबल माइंड रहेगा, इसका उपयोग कीजिएगा। सेहत के हिसाब से रक्त विकार तंग कर सकते हैं। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, चौथा स्थान अत्यंत बली है, थोड़ा सा इमोशनल आज आप ज़्यादा रहेंगे। आपके लिए उपाय यह है कि आपको गणेश जी का ध्यान करते हुए ओम गणेशाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। शुभ अंक है वन, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ अत्यंत शुभ दिन है, भाग्य का साथ बहुत मिलने वाला है, स्पेशली दिन के मध्य भाग के बाद। फिर भी मुझे ये लग रहा है कि सब कुछ अच्छा होते हुए भी फैमिली में, पर्सनल लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स चलेंगी जो परेशान करेंगी। फाइनेंशियली आज का दिन अच्छा है, पैसा आ सकता है। सोशल लाइफ में भी कुछ अच्छा दिख रहा है, लेकिन जैसा मैंने कहा पर्सनल लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसा चल रहा है जो थोड़ा परेशान अवश्य करेगा। कुछ ना कुछ उदासीनता आज लाइफ में आएगी पर्सनल लाइफ के कारण, और पुरानी बातें भी अचानक से याद आ सकती है। मैं यही कहूँगा जितना इन चीज़ों से दूर रहेंगे उतना अच्छा रहेगा, क्योंकि दिन अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा। तो आज के दिन का लाभ उठाइएगा। जहाँ तक करियर की बात है, थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक समय हो सकता है क्योंकि काम शायद ज़्यादा आ जाए, आपके हिसाब से ना आए, काम का प्रेशर ज़्यादा रह सकता है। थोड़ा चीज़ों को हैंडल आराम से करने की कोशिश कीजिएगा। बिजनेस के हिसाब से अत्यंत शुभ दिन है।
आपका मन भी लगेगा अपने बिजनेस में और कुछ अच्छा भी कर सकते हैं और भाग्य का साथ भी मिलेगा। लव लाइफ के हिसाब से थोड़ा रिलैक्स्ड रहने का दिन है, थोड़ा रिलैक्सेशन में टाइम स्पेंड कीजिएगा, ज़्यादा विचलित मत होइएगा, ज़्यादा इम्पल्सिव होकर कोई निर्णय मत लीजिएगा। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, अपने लाइफ पार्टनर को थोड़े कॉम्प्लीमेंट्स देंगे, उनकी तारीफ करेंगे तो आज का दिन और आने वाले दिन भी बहुत अच्छे गुजरेंगे। स्टूडेंट्स के लिए दिन बहुत अच्छा है, लेकिन थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंट रह सकते हैं। यदि आपका कोई एग्ज़ाम आज है तो उसमें जो ओवर कॉन्फिडेंस आपका है वो आपके लिए नकारात्मक हो सकता है। सेहत के हिसाब से हड्डियों के रोग तंग कर सकते हैं, एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, तीसरा स्थान अत्यंत बली है। अचानक से कहीं यात्रा पर आपको जाना पड़ सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम विनायकाय नमः इस मंत्र का जाप करके सत्ताईस बार गणेश जी को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है आठ, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। चलते हैं Sagittarius यानी कि धनु की तरफ। आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक सा है। एक बैलेंस जो ढूंढ रहे थे लाइफ में वो आज आ सकता है। कुछ कार्य कर रहे थे अच्छा जिसका रिजल्ट नहीं मिल रहा था, आज उसका रिजल्ट भी अचानक से आपके फेवर में आ सकता है। थोड़ा सा अपनी लाइफ को रिव्यू कीजिएगा, एनालाइज कीजिएगा, कहाँ पे गलत जा रहे हैं, कहाँ पे और अच्छे हो सकते हैं। हो सकता है कुछ नए तथ्य इस चीज़ से सामने आ जाएं। आधा घंटा अपने लाइफ को या लाइफ के बारे में सोच विचार के लिए अवश्य निकालिएगा। थोड़ा गुस्सा आज ज़्यादा आ सकता है, रिबेलियस नेचर रह सकता है, हर चीज़ का विरोध करेंगे। और कभी-कभी धनु लग्न राशि के जातक ऐसे कभी-कभी करते हैं कि हर चीज़ का विरोध करने लग जाते हैं और वो उनके लिए ही नकारात्मक प्रभाव देता है। कभी-कभी जीवन में आज आ, ऐसा लगेगा कि कुछ भी नहीं है, सब कुछ होते हुए भी कुछ भी नहीं है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा, ज़्यादा नकारात्मकता को अपने ऊपर हावी मत होने दीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, यदि मैनेजमेंट संबंधित काम करते हैं दिन अच्छा है। थोड़ा अपने आप को एक्सप्रेस कीजिए। यदि किसी बड़ी पोजीशन पे हैं और आप चाहते हैं कि और आगे बढ़े तो आपको जो भी आपके मन में आइडियाज़ हैं उनको एक्सप्रेस करना होगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, ठीक ठाक सा दिन है। आज यदि समय मिलता है तो अपने बिजनेस के हर एस्पेक्ट पर नज़र डालिएगा। लव लाइफ के हिसाब से आज का दिन अच्छा है क्योंकि आकर्षण बना रहेगा, फिजिकल इंटीमेसी रहेगी, कंपैटिबिलिटी रहेगी। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, एक्सपेक्टेशंस रखना बहुत अच्छा है। कभी-कभी ये भी सोचिएगा कि आपके लाइफ पार्टनर के आपसे क्या एक्सपेक्टेशंस हो सकते हैं, तो इस चीज़ पे विचार कीजिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ी ग्लानि की भावना उनके अंदर ज़्यादा रहेगी। सेहत के हिसाब से हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका दूसरा स्थान अत्यंत बली है। पैसों को लेकर कोई बहुत बड़ा निर्णय आज मत लीजिएगा।
आपके लिए उपाय यह है कि गणेश जी को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाकर ओम गणेशाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप कीजिए। शुभ अंक है आपका दो, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। आप चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर की तरफ। बहुत अच्छा दिन है, लाभ होगा, कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ लाभ अवश्य होगा। इच्छा पूर्ति का दिन है। दोस्तों के साथ टाइम ज़रूर स्पेंड कीजिएगा आज, अगर पॉसिबल हुआ तो। नहीं मिल सकते बात कर लीजिएगा, अच्छा फील होगा। अचानक से कुछ परिवर्तन आज सकारात्मक आपके जीवन में हो सकते हैं। जो काम नहीं बन रहे थे अचानक से उनका कुछ ना कुछ सॉल्यूशन आपको मिल सकता है। थोड़ा कंटेंट रहिएगा आज अपने जीवन से, सेटिस्फाइड रहने की कोशिश कीजिएगा। हम चाहते तो बहुत कुछ हैं, लेकिन उसी चाह में कभी-कभी सेटिस्फेक्शन की कमी रहती है और उसके कारण जो कुछ हमारे पास होता है हम उससे खुश नहीं रह पाते। ऐसा ही कुछ आपके साथ दिख रहा है। कई चीज़ों को लेकर अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, कई चीज़ों को लेकर समझ आपकी आज बहुत अच्छी रहेगी। दिन सकारात्मक है, फ़ायदा उठाइएगा। जहाँ तक करियर की बात है, यदि किसी बड़ी पोजीशन पे काम करते हैं तो आपके जो नीचे लोग काम करते हैं, जूनियर्स हैं, उनको यदि किसी गाइडेंस की ज़रूरत पड़ती है तो ज़रूर अवश्य वहाँ पर आपको उनकी हेल्प करनी चाहिए। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है, या आज आपको यात्रा करनी पड़ सकती है अपने बिजनेस के लिए, जो आपके लिए सकारात्मक ही रहेगी। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, जो लोग रिलेशनशिप में है, दिन बहुत अच्छा तो नहीं कहूँगा, क्योंकि वाणी के कारण थोड़ी दूरियां आ सकती हैं। वैवाहिक जीवन के हिसाब से यदि बातचीत बंद है तो थोड़ा सा इनिशिएटिव लेकर चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर लीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, आगे बढ़ना चाहते हैं लेकिन कैसे बढ़ना है वो आपको समझ नहीं आ रहा, ये चीज़ थोड़ी परेशान करेगी। जहाँ तक सेहत की बात है, लोअर बॉडी में थोड़ी पेन रह सकती है, थोड़ी प्रॉब्लम रह सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका प्रथम स्थान अत्यंत बली है, ऊर्जा काफ़ी सकारात्मक रहेगी। आपके लिए उपाय यह है कि गणेश जी को मिष्ठान का भोग लगाकर ओम लंबोदराय नमः इस मंत्र का आपको 27 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका चार, कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत है 75%। चलते हैं कुंभ यानी कि Aquarius की तरफ। आज का दिन आपके लिए अच्छा है, थोड़ा इमोशनल ज़्यादा रहेंगे, फिर भी उन इमोशंस को साइड में रखकर कुछ बड़े निर्णय ले सकते हैं, ले पाएंगे। थोड़ा हंसी मजाक अपने लाइफ में, थोड़ा एंटरटेनमेंट अपने लाइफ में इंक्लूड अवश्य कीजिएगा। ऐसा लग रहा है कि आ, कई लोगों पर विश्वास नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि विश्वास बहुत टूटा है, विश्वासघात बहुत मिला है। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि एकदम विश्वास करने लग जाइए, लेकिन उस ऑप्शन को एकदम बंद मत कर दीजिएगा, क्योंकि यदि ऐसा हमारे साथ होता है तो हम बहुत कठोर हो जाते हैं, नीरस जीवन हो जाता है। उस जोन में मत जाइएगा कि किसी पर विश्वास करना ही नहीं है। विश्वासघात होते हैं और अक्सर अपनों से ही होते हैं। ये एक लाइफ का पार्ट है, इसको लाइफ का पार्ट मान के ही आगे बढ़िएगा। धैर्य दिखाने का दिन है और अपने ऊपर विश्वास दिखाने का दिन है। दिन अच्छा है, सकारात्मक है, लाभ उठाइएगा। जहाँ तक करियर की बात है, कंपटीशन ज़्यादा रहेगा, लेकिन हर चीज़ को बहुत अच्छी तरह से हैंडल कर पाएंगे। फाइनेंस से जुड़ा कुछ काम करते हैं, लाभ होगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, थोड़ा अपने आप को अकेला पाएंगे आज। थोड़ा आपको लगेगा कि आपकी कोई मदद नहीं करता। इवन यदि आप पार्टनरशिप में भी काम करते हैं, आपको ये एहसास होगा कि आपके पार्टनर्स ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं लेते और ये थोड़ा आपको परेशान करेगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, पैशनेट दिन रहेगा, एक दूसरे को समझेंगे, जानेंगे, पहचानेंगे। वैवाहिक जीवन के हिसाब से आज का दिन अच्छा है। थोड़ा धैर्य रखिएगा, जजमेंटल मत होइएगा अपने लाइफ पार्टनर के प्रति। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, चीज़ों को एक फ़्लो में आगे बढ़ने दीजिएगा, जल्दबाजी नहीं करनी और अपने हिसाब से हर कार्य को मत कीजिएगा, थोड़ा किसी से राय मशवरा ले लीजिएगा। सेहत के हिसाब से एंग्जाइटी की प्रॉब्लम, चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, बारहवां स्थान अत्यंत बली है, खर्चा थोड़ा ज़्यादा हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको गणेश जी का ध्यान कर कर ओम विनायकाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। आप चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन की तरफ। दिन अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा। थोड़ा सा आपको रिस्क तो नहीं कहूँगा, लेकिन कुछ अलग करना पड़ेगा। रिस्क भी ले सकते हैं थोड़ा बहुत यदि आगे बढ़ना है। कभी-कभी आगे बढ़ने के लिए कुछ ना कुछ अलग करना पड़ता है और जब हम कुछ अलग करते हैं तो उसमें रिस्क तो होता ही है। आज अपने ऊपर काफ़ी विश्वास बढ़ेगा और वह आपके लिए काफ़ी मदद भी अवश्य करेगा। कुछ ना कुछ आज ऐसा हो सकता है जो आपके लिए, आपके घर के लिए, आपके आसपास के लोगों के लिए काफ़ी उत्साहित करने वाला रहेगा। एक सेलिब्रेशन का माहौल रहेगा। अपने एक्सपीरियंस का भी आज बहुत अच्छी जगह पर बहुत अच्छी तरह से यूज़ कर पाएंगे। दिन बहुत अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा, सकारात्मक दिन है। जहाँ तक करियर की बात है, जो मेहनत कर रहे थे आज उसके अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। बिजनेस के हिसाब से आपको मल्टीटास्किंग करनी पड़ेगी। कर भी रहे हैं लेकिन उसको ढंग से आप एग्जीक्यूट नहीं कर पा रहे हैं, तो थोड़ा मल्टीटास्किंग पर ध्यान दीजिएगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते थे, दिन सकारात्मक है, चीज़ें आगे बढ़ेंगी। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनके लिए भी आज का दिन अच्छा है, इमोशनल अटैचमेंट रहेगी। वैवाहिक जीवन के हिसाब से बहुत अच्छा दिन दिख रहा है। एक दूसरे के साथ कंपैटिबिलिटी आज आपकी बहुत अच्छी रहेगी। स्टूडेंट्स काफ़ी नए आइडियाज़ उनके अंदर आएंगे, उनके मस्तिष्क में आएंगे, लेकिन यही जब आइडियाज़ आप सोचने के लिए जाएंगे तो आपका माइंड बहुत अलग-अलग जगह पे भागेगा। उसके कारण ओवर थिंकिंग भी कर सकते हैं और अपने स्टडी लाइफ पर एक नेगेटिव इम्पैक्ट डाल सकते हैं। जहाँ तक सेहत की बात है, एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका लाभ स्थान अत्यंत बली है, तो कहीं ना कहीं से लाभकारी समाचार आ सकता है। आपके लिए उपाय है गणेश जी को दुर्वाक अर्पण करके ओम गणेशाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप कीजिए। शुभ अंक है आपका दो, कलर है आपका पिंक, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। तो ये था 22 June 2022 का राशिफल। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।